हलो प्रेंट्स, विल्कल तो डेली केजी, आज मैं रेसिपी लाई हूँ एक केग की, जो केग लबर है और साथ मैं मैंगो लबर भी है, उनके लिए तो सबसे अच्छी है, मैंगो केग बनाएंगे तूटी-फूटी वाली समर स्पेशल मैंगो केग की रेसिपी को आप बिना स्किप करे हुए एंट तक देखिए एक कप मैंगो पल्प ले लिया है, इसे हमें मिक्सिंग जार में डाल देंगे इसमें एड कर देंगे हम, हाफ कप शुगर एड करेंगे वन फॉर्थ का ओयल ब्लेंड करेंगे स्मूथ पेस्ट बना लेना है मैंगो पेस्ट को एक कंटेनर में ले लेंगे जिसमें हमें बैटर बनाना है शुगर और मैंगो के इस मिक्स्चर में हम एड कर देंगे एक कप मैदा मैदा में एड कर देंगे हम वन टी स्पून बेकिंग पाउडर हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा इसको अच्छे से छान लेंगे सारी इंग्रेडियंट्स को अच्छे से मिक्स कर देना है अब हम इसमें एड करेंगे वन फूर्थ कप मिल्क एक साथ नहीं एड करना है आधा एड करेंगे फिर मिक्स करेंगे जब हाफ मिल्क अच्छे से मिक्स हो जाए तब हमें और हाफ मिल्क एड कर देना है फिर से मिक्स करेंगे एक स्मूध बैटर जब तक नहीं बन जाता बैटर स्मूध हो गया है अब हम इसमें आड करेंगे पूटी-फूटी पूटी-फूटी के आड करने के लिए मैंने वन फॉर्थ कप पूटी-फूटी लिया है इसमें हम एक स्पून मैदा आड कर देंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैदा एड़ करने पर टूटी फूटी हमारी जब केक बेक होगी तो नीचे बैट नहीं जाएगी इसे भी अच्छे से बैटर में मिक्स कर लेंगे बैटर रेडी है अब हम केक टिन को रेडी करते हैं बेकिंग डिश में ओयल ब्रश कर देंगे फिर हम बटर पेपर लगा देंगे फिर एक बार इसके उपर भी ओयल ब्रश कर लेंगे बैटर को डिश में पोर कर देते हैं उपर से भी थोड़ी सी टूटी फूटी से गानिश करेंगे अगर आपके पास दूसरे कलर की टूटी फूटी भी है तो भी आप उसमें से डालिए खुब अच्छा लगेगा देखने में बैटर रेड़ी है बेख होने के लिए अब हम इसे बेख करेंगे 180 डिग्री से एंटिग्रेट प्री हीटेड आवें में 30 तू 35 मिनिट हमें बेख करना है 30 मिनिट बाद हम एक बार चेक कर लेंगे उसके बाद अकर जबुरत पड़ेगी तो ही और 5 मिनिट बेख करेंगे 35 मिनिट बेख हो गया है एक बार केक को चेक कर लेंगे देखिए तूटपिक एक दन क्रीन निकल रही है केक परफेक्ट बेख हुआ है इसे ठंडा होने पर अनमोल्ड करेंगे ठंडा हो गया है आईए डिमोल्ड कर लेते हैं कि बटर पेपर लगाने की वज़े से खुब अच्छे से डिमोल्ड हो जाता है कहीं स्टिक नहीं करता है मैंगो केक को कट कर लेते हैं टेस्टी और फ्लफी मैंगो केक को आप भी एंजॉय कीजिए मैंगो केक को आप चोकलेट सिरप के साथ सर्फ कीजिए बच्चों को ऐसे ही चोकलेट सिरप पसंद है और केक भी पसंद आती है इन दोना का कॉम्बिनेशन जबरदस्त होगा मैंगो केक हो और फिर उपर से चोकलेट सिरप सोने पे सुवागा आप भी ट्राई कीजिए यसी पी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्स्राइब कर दीजिए थैंक्यू